Bhojpuri hit machine khesari lal yadav का farishta film का ट्रेलर तो आप सबने देख ही लिया होगा। जिन लोगों ने नहीं देखा है उन लोगों को khesari lal yadav की इस फिल्म का ट्रेलर जरूर देखना चाहिए। ट्रेलर देखने के बाद तो आपको भी लगेगा कि वाकई khesari lal yadav ने अब ये ठान लिया है कि उनको भोजपुरी को बहुत आगे लेकर जाना है। वैसे तो खेसारी भोजपुरी के वो उम्दा कलाकार है जिनका कोई भी गाना या फिल्म आता है तो यूट्यूब से लेकर सिनेमा घरों तक धमाल मचा देता है। ऐसे में खेसारी ने अपने फिल्म में अपनी शानदार एक्टिंग से एक बार फिर से ये साबित कर दिया है कि वो अपने संजीदा अभिनय के लिए जाने जाते हैं। ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि उनके अपकमिंग फिल्म farishta का ट्रेलर वीडियोस रिलीज हो गया है, जिसमें खेसारी ने पागल का रोल प्ले किया है और इस ट्रेलर में khesari lal yadav का पागल वाला एक्टिंग देखकर लग रहा है कि सच में खेसारी ने अपने किरदार को जीवंत कर दिया है। संघर्ष टू के बाद khesari lal yadav की इस फिल्म के ट्रेलर की चर्चा जोर शोर से हर जगह चल रही है। ट्रेलर देखने के बाद हर कोई खेसारी की जमकर तारीफ कर रहा है और तो और खेसारी की इस फिल्म का ट्रेलर इतना शानदार है कि एक दिन में इस ट्रेलर ने दो मिलियन व्यूज क्रॉस भी कर लिया है और ये ट्रेलर छठे नंबर पर ट्रेंड कर रहा है। लेकिन क्या आपको पता है कि khesari lal yadav को एक पागल का रोल प्ले करने के लिए कितना मेहनत करना पड़ा था? खेसारी जाने कितनी दिनों तक नहाए नहीं थे, यहाँ तक कि खेसारी खाना तक भी खुद से नहीं खाते थे। तो चलिए आज की इस वीडियो में हम आपको farishta film में नजर आए khesari lal yadav के पागल वाले कैरेक्टर के पीछे की कहानी बताते हैं। लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम है डॉली पांडे, मेरे साथ है कैमरामैन विशाल और आप देख रहे हैं Jhamajham Bhojpuri. आपने farishta film का ट्रेलर तो देख लिया होगा, लेकिन हम आपको बताते हैं कि इस फिल्म के लिए khesari lal yadav ने पागल वाले किरदार को जीवंत करने के लिए अपनी ऐशो आराम वाली जिंदगी को भी छोड़ दिया था। आपको बता दें कि इस फिल्म की शूटिंग लखनऊ में की गई है। वहीं जब इस फिल्म के निर्देशक Lal Babu Pandit से इस फिल्म को लेकर पत्रकारों ने बातचीत किया और निर्देशक ने इस फिल्म को लेकर जो बताया वो सुनकर आपके मन में khesari lal yadav के लिए इज्जत और बढ़ जाएगी। निर्देशक Lal Babu Pandit ने बताया कि इस किरदार में गंदा और पागल जैसा दिखने के लिए एक्टर ने बालों को भी बड़ा किया था और साथ ही खेसारी पागल जैसा दिखने के लिए बाईस दिनों तक नहाए नहीं थे और यही कारण था कि इसीलिए वो पागल वाले किरदार में फिट हो पाए थे। इस फिल्म के निर्देशक ने बताया कि एक सामान्य आदमी के लिए पागल का किरदार कर पाना कितना मुश्किल काम था। इसके लिए खेसारी जी ने बहुत ज्यादा मेहनत किया है। उन्होंने कहा कि हम जहां इस फिल्म की शूटिंग कर रहे थे वहां का तापमान पैंतालीस डिग्री था और इतने तापमान में भी खेसारी विग लगाकर सेट पर काम करते थे और खेसारी इस किरदार को जीने के लिए खुद से खाना तक नहीं खाते थे, क्योंकि पागल का रोल प्ले करने के लिए khesari lal yadav का हाथ, पैर, बॉडी, नाखून बहुत गंदा रखा जाता था। ऐसे में खेसारी खुद से खाना भी नहीं खा पाते थे। कई दिनों तक तो खेसारी चम्मच से खाना खाए थे। कई बार तो khesari lal yadav पागल वाले लुक और कॉस्ट्यूम में ही सो जाते थे। और तो और Lal Babu Pandit ने बताया कि खेसारी जैसे सामान्य आदमी के लिए पागल का रोल प्ले करना बहुत मुश्किल काम होता था। ऐसे में हम लोग जितने दिन तक इस फिल्म की शूटिंग किए उतने दिन तक एक पागल को सेट पर बैठाते थे।
इस फिल्म के डायरेक्टर बताते हैं कि इस फिल्म की कहानी दो साल से बनाई जा रही थी। जब हम इस फिल्म की शूटिंग कर रहे थे तो लक से हमें उसी गांव का एक पागल आदमी मिल गया था और हम उस आदमी को सेट पर ले आए थे। खेसारी उस पागल आदमी को वैनिटी में बैठाकर दो-दो घंटे उसको देखते थे, उसको नोटिस करते थे, उसकी हरकतों पर पैनी नजर रखते थे, उसकी एक्टिविटी पर विशेष ध्यान देते थे। तब जाकर khesari lal yadav उस पागल आदमी से बहुत कुछ सीख पाए थे, तब जाकर फिल्म में पागल का रोल प्ले अच्छे से कर पाए थे। बाकी आपको बता दें कि खेसारी की इस आने वाली फिल्म में आपको खेसारी का तीन गेटअप देखने को मिलेगा और इस पूरे फिल्म में आपको सात गाने सुनने को मिलेंगे। और farishta Film के डायरेक्टर ने बताया कि फिल्म आपको होली तक देखने को मिल जाएगी। बाकी उन्होंने कहा कि khesari lal yadav के फिल्मी करियर में ये पहली बार होगा जब खेसारी एक पागल के किरदार को बड़े पर्दे पर नजर आएंगे। उनके फैंस उन्हें उनके अपकमिंग film farishta में इस नए रूप में देख, देख सकेंगे। साथ ही उन्होंने कहा कि इस बार भोजपुरी दर्शकों को अच्छी सिनेमा देखने को मिलेगी। इस फिल्म का ट्रेलर देखकर साफ अंदाजा लगाया जा सकता है कि इस फिल्म में khesari lal yadav की जिंदगी का सबसे अलग और अनोखा किरदार होने वाला है। इस फिल्म को लेकर एक्टर khesari lal yadav ने भी कहा कि फिल्म की कहानी भी शानदार है, जिसके आधार पर मैं ये कह सकता हूं कि कोई भी जो मेरे इस फिल्म को देखने थिएटर में जाएगा वो निराश होकर नहीं लौटेगा। फिल्म में आपको एक अलग ही एक्ट देखने को मिलेगा। bhojpuri film farishta में अपने किरदार के बारे में बात करते हुए khesari lal yadav ने कहा कि पागल का किरदार करना मेरे लिए बहुत ही टफ काम था, ये मेरे लिए बहुत मुश्किल जॉब था। इस किरदार को जीने के लिए खूब मेहनत किया हूँ। आप यकीन नहीं करेंगे कि 22 दिनों तक मैं नहाया नहीं था। इस कैरेक्टर को जीवंत बनाने के लिए मैं खुद को इस स्थिति में पहुंचा दिया था, वहां से फिर लौटना मेरे लिए बेहद आसान नहीं रहा। उन्होंने कहा कि सबसे मुश्किल तो तब होता है जब जो चीज आपको आती है और उसे अपने किरदार के अनुसार जीने के लिए देखना होता है और वो आपको नहीं आती है। बाकी आपको ये नई जानकारी कैसी लगी अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। फिलहाल इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं और मिलते हैं ऐसे किसी नए वीडियो के साथ। तब तक मुझे इजाजत दीजिए, धन्यवाद।